राठ में सांप काटने से महिला की मौत,घरेलू कार्य करने के दौरान सांप ने डसा, परिवार में मचा कोहराम। हमीरपुर की राठ तहसील क्षेत्र के मझगवां थाना अंतर्गत कोठा गांव में आज सुबह घरेलू काम कर रही महिला को जहरीले सांप ने काट लिया, जिसके बाद महिला की हालत बिगड़ने पर परिजन उसे पनवाड़ी स्थित एक अस्पताल में ले गए, जहां से प्राथमिक उपचार के बाद झांसी मेडिकल कॉलेज ले जाते समय रास्ते में महिला मौत हो गई। घटना की जानकारी लगते ही मृतका के परिवार में कोहराम मच गया। खाना बनाने के लिए निकाल रही थी उपला। जानकारी के अनुसार मझगवां थाना क्षेत्र के कोठा गांव के निवासी धर्मेंद्र राजपूत मेहनत मजदूरी कर अपने परिवार का भरण पोषण करता है। धर्मेंद्र की 32 वर्षीय पत्नी कमलारानी खाना बनाने के लिए अटारी से गोबर के उपले कंडे निकाल रही थी, तभी उसी दौरान वहां पर छिपे जहरीले सर्प ने महिला की हाथ की उंगली में काट लिया। हालत बिगड़ने पर आनन फानन में परिजन महिला को महोबा जनपद के पनवाड़ी अस्पताल ले गए। मेडिकल कॉलेज ले जाते समय रास्ते में हुई मौत, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उसे झांसी मेडिकल कॉलेज के लिए रेफर कर दिया गया, लेकिन रास्ते में उसकी मौत हो गई। मृतक कमलारानी अपने पीछे पुत्री नैन्सी 9 वर्ष और प्रिंस 7 वर्ष को रोता बिलखता हुआ छोड़ गई है। वहीं अचानक हुई इस घटना से मृतका के परिवार में कोहराम मचा हुआ है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। सूचना पर पहुंची पुलिस के द्वारा मृतका के शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम कराया जा रहा है।